नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, चीन ने भारत को इतना ज़्यादा परेशान कर दिया है अलग अलग चीज़ों पर, खास करके सीमा पर इतने ज़्यादा विवाद बढ़ा दिए पिछले एक हफ्ते में कि कहा जा रहा है कि भारत को अब एक्शन लेने के लिए सामने आना ही पड़ेगा। और इसमें भारत अब तक एक्शन क्यों नहीं ले रहा था, इसके ऊपर तो हम अलग वीडियो बनाएंगे कि अब तक क्यों नहीं लिया था। लेकिन अब ये भारत के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है कि वो एक कड़ा एक्शन ले। और जो एक्सपर्ट्स जता रहे हैं कि यहाँ पर भारत अपनी नेवी का इस्तेमाल कर सकता है और नेवी भारत के लिए बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि नेवी में भारत को अपर हैंड है चीन के ऊपर। कैसे, इस वीडियो को आप देखते रहिए, सब कुछ आपको मैं समझा दूंगा डिटेल से। चलो दोस्तों, वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने Instagram पर वीडियो अपलोड करना शुरू कर दिया। पहली वीडियो जो मैंने ईरान पर डाली थी, आप जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और इस वीडियो के अपलोड होने के कुछ देर बाद ही मैं एक और वीडियो भी वहाँ पर डालूंगा, जिससे क्योंकि बहुत सारी न्यूज़ आती हैं तो मतलब कि यहाँ पर तो तीन से ज़्यादा वीडियो डालना संभव नहीं हो पाता, तो ज़्यादा वीडियो मैं वहाँ पर छोटी छोटी वीडियो अपलोड करता रहूँगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर फॉलो कर लीजिएगा। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि पहले तो उन्होंने नाकुला दर्रे पर भारत के साथ एक तरीके से विवाद करना शुरू किया। भारतीय मतलब कि जो वहाँ पर सैनिक थे उनके साथ लड़ाई करनी शुरू करी, हालांकि वहाँ पर तो मुंह तोड़ जवाब मिला चीन को। दूसरा, उन्होंने अपने चॉपर्स जो मिलिट्री हेलीकॉप्टर थे वो भेज दिए लद्दाख वाली सीमा पर, जहाँ पर भारतीय सुखोई लड़ाकू विमानों ने मुंह तोड़ जवाब दिया। लेकिन अब भारत को यहाँ पर आक्रामक रणनीति अपनानी ही होगी, ये मानना है एक्सपर्ट्स का, क्योंकि बिना आक्रामक रणनीति के, जैसे कि यहाँ पर अमेरिका ने अपनाई, जापान ने अपनाई, ऑस्ट्रेलिया ने अपनाई, तभी चीन पीछे हटा। अगर आप डिफेंसिव रणनीति अपनाओगे तो वो ऐसे ही मतलब कि दबा कर रखेगा भारत को। तो यहाँ कहा जा रहा है कि भारतीय नेवी यहाँ पर एक ऐसा सेटबैक दे सकती है चीन को जिसकी वो कल्पना भी नहीं कर सकते। कैसे? क्योंकि देखिए, नेवी में भारत को अपर हैंड आता है चीन के ऊपर। कारण मैं आपको बताता हूँ, पहले आप चीन की नेवी का आपको थोड़ा सा मैं आपको मतलब कि ओवरव्यू दे दूँ कि चीन को नेवी तो भारत से अगर सिर्फ इंडिया और चाइना की नेवी देखें हेड टू हेड तो उनकी नेवी हमसे ऊपर है, ठीक है। लेकिन जब आती है अपने सहयोगियों की मतलब कि सहयोग की बात, तो उसमें चीन को सिर्फ सपोर्ट मिलता है रशिया से। अगर हम रशिया से भी सपोर्ट मांगे तो रशिया की नेवी कोई इतनी ताकतवर नेवी नहीं है, बहुत ही छोटी सी नेवी है, सिर्फ एक उनके पास एयरक्राफ्ट कैरियर है। लेकिन भारत के पास पूरा का पूरा क्वाड मेंबर है, यानी कि एशिया की दूसरी सबसे बड़ी नेवल फोर्स जापान, वो भारत के साथ है। अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी नेवल फोर्स, यानी कि पूरी चीन और रशिया को तो अकेले रूस देख लेगा, मतलब कि वो अमेरिका देख लेगा। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया का सपोर्ट, भारत के पास मैसिव एक तरीके से बैकिंग है। और जैसे कि ये फिर भारत के पास एक ऑप्शन ये भी है, जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया ने अपनाया। ऑस्ट्रेलिया ने क्या किया कि उसने ज़्यादा कुछ खास वो विवाद में पड़ा नहीं, जब मतलब कि शुरू में ऑस्ट्रेलिया को धमकाना शुरू किया चीन ने, जैसे कि अब भारत के साथ एक, एक तरह की इस तरह कार्रवाई कर रहा है, तो उसने अमेरिकी जो डिस्ट्रॉयर थे उनके साथ ही अपनी एक शिप भेज दी जो दक्षिण चीन सागर जा रहे थे। उससे क्या है कि मैसेज पहुंच गया चीन को एक, और चीन ने फिर दोबारा बोली नहीं किया ऑस्ट्रेलिया को।
ऐसे ही भारत भी कर सकता है कि जिस तरीके से अब जब लगातार पेट्रोलिंग कर रहे हैं अमेरिकी शिप तो वहाँ पर लगातार रोज़ हर दूसरे तीसरे दिन वो चीन की सीमा में घुस जाते हैं और चीन उन्हें धकेल नहीं पाता, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर अमेरिकी शिप्स के खिलाफ चीन ने कुछ किया तो सेवन्थ फ्लीट खड़ी है जापान में, पूरी की पूरी सपोर्ट के लिए आएगी और चीन को धराशायी कर देगी, क्योंकि चीन को पता है कि अमेरिका यहाँ पर एक मौका ढूंढ रहा है, उसे एक मौका मिला और उसने कड़ी कार्रवाई चीन के ऊपर कर दी। तो भारत के पास ये सबसे बेस्ट ऑप्शन जो एक्सपर्ट बता रहे हैं, क्योंकि देखिए अब एक तरीके से भारत को जितना पीछे धकेलेगा चीन, भारत उतना पीछे अगर डिफेंसिव पॉलिसी अपनाएगा तो ऐसा ही होता रहेगा। अभी तो उन्होंने डोक सिर्फ यहीं पे क्या आने वाले समय में डोकलाम पर या दूसरी जो अरुणाचल प्रदेश में भी विवाद खड़ा कर सकते हैं। तो ऐसे में इन चीज़ों को रोकने का बेस्ट ऑप्शन ये है कि भारत यहाँ पर आक्रामक रणनीति अपनाए और अपनी नेवी का इस्तेमाल करे दक्षिण चीन सागर में खासकर, क्योंकि भारत के वहाँ पर सीधे सीधे हित भी जुड़े हुए हैं, क्योंकि भारत की ओएनजीसी वियतनाम की कंपनी के साथ मिलकर वहाँ पर तेल के एक्सप्लोरेशन में काम कर रही है और उन्हें भी तंग करती रहती है। जो चीनी कोस्ट गार्ड के जो लोग हैं वो लगातार उन्हें भी तंग करते रहते हैं। तो भारत वहाँ पर डबल मैसेज दे सकता है कि अगर आपने हमें हमारी सीमाओं पर परेशान करने की कोशिश की, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर या फिर मैकमोहन लाइन पर, तो हम आपको दक्षिण चीन सागर में मुंह तोड़ जवाब देंगे, जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया ने दिया, जापान ने दिया और अमेरिका ने दिया। भारत को ये रणनीति जल्द से जल्द अपनानी होगी, क्योंकि डिफेंसिव पॉलिसी ज़्यादा लंबे समय तक चीन के खिलाफ काम नहीं करती। तो इस पर आपके क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। साथ ही Instagram- पर जरूर फॉलो कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो thank you much for watching video, keep subscribe, keep share, keep support.